सुबह सुबह दफ्तर आने के बाद अगर हम दारू से जुड़ा हुआ कोई खबर नहीं करे तो मेरा मन भी नहीं लगता है और आपको भी लगता होगा कि बिना मतलब का दारू के बारे में काहे नहीं बुला जा रहा है लेकिन आग हम जब बोल रहे हैं तो एक मतलब है मतलब ये है कि दारुबाद जो जितने बिहार के हैं वो खुश हो जाईए क्योंकि नया फर्मान सरकार का बजट सत्र में आने वाला है फर्मान ये है कि श्राबबंदी के कारून में कुछ संशोधन होने वाले है अब सवाल ये कि संशोधन क्या होगा अब ये बताने से पहले नमस्कार मिरे नाम प्रशांतराय है और आप जनता जंक्षन देख रहे हैं कहा जा रहा है कि सुप्रीम कोट और कोट ने जब लगातार भिहार सरकार पर इस बात को लेकर तंज कसना शुरू किया कि बहुत सारे शराब बंदी के शराब पीने के मामले कोट में पेंडिंग पड़े हुए है और इसको लेकर अन्य केसों की सुनवाई नहीं हो रही है और एक साल लग जा रहा है किसी केस का नंबर आने में अब उनको लग रहा है कि जो उन्होंने किया है वो गलत है इसलिए अब शायद शराब बंदी के कानून में संशोधन किया जाएगा अब सबाल की कैसा शंशोधन संशोधन यह कि अब जो शराब पिये गा वो जेल नहीं जाएगा आपने बिल्कुल सही सुना सूत्रों के हवाले से ये खवर आई है कि अब जो दारू पियेगा वो जेल नहीं जाएगा ऐसा संचोधन तयार किया गया है और कहा जा रहा है कि बरट सत्र में इसको पेश भी किया जाएगा सदर में इसमें ये प्रावधान रखा गया है कि जो भी बिहार के दारूबाज लोग है वो अगर दारू पिने के बाद पकड़ा जाते हैं तो उनको मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाएगा और एक तय जुर्माना उनको भरना होगा और उसके बाद वो छूट जाएंगे वो जे जाएंगे तब आपको जेल भेजने का प्रावधान किया जाएगा मतलब कि अगर आप बिहार में अब अगर ये संसोधित बिल पेश होता है शराब बंदी के खिलाफ जो है तो उसके बाद अगर आप दारू पिते हुए आपको पुलिस पकड़ लेती है तो आप मजिस्ट इतीश कुमार की सरकार में सबसे ज्यादा शराब बंदी के मामले आ रहे है एक पैग पीकर एक पाउच पीकर ढाई स्वेमल दारू पीकर लोग पुलिस वाले लोगों को अरेश्ट कर रहे हैं और वो लोग जेल चले आ रहे हैं और अच्छी अच्छी जो मामले है जो फुट पर जाना तय था और अब शरकार ने ये फैसला लिया है सुत्रों के हवाले से ये खबर आई है कि अब सराब बंदी के कानून में संशोधन किया जाएगा और वो संशोधन ये होगा कि अगर किसी को ऐसा पकड़ा जा रहा है जो दारू पी रहा है तो उसको जेल भेज बंदार पढ़ा हुआ है मतलब पीने वाले जो अरेस्ट होते हैं उनको सरकार अब थोड़ी राहत देगी और उनको जो जोड़ दिया जाएगा जिर्माना लेकिन जो सराब तसकर है जो शराब बेच रहे हैं और बना रहे हैं उन पर शिकंजा सरकार कसना चाहती थी और कसना चाहती है और कसना चाहती रहेगी ऐसा सुत्रों के हवाले से खबर आया है इसलिए जो शराब पी कर पकड़ाएगा उसको तै जुर्माना लेकर छोड़ दि तो जो लोग शराब तसकर हैं जो शराब बना कर बेच रहे हैं उन पर कड़ी करवाई और जल्दी करवाई हो सकेगी इसलिए ऐसी खबर आई है कि बजट सत्र में उत्पार विभाग और मद्द निशेद विभाग मिलकर एक संचोधित बिल पेस करेंगे जिसमें जो लोग प हार सरकार पर सवाल उट रहे थे कि वो कैसी शराब बंदी करके रखे हुए है कि हर वक्त लगातार हर जिले से हर दिन ये खबर आती है कि फलना आदमी मर गया मैंने आपको कल नमादा का एक खबर बताय था जहां कि सदरस्पदाल से देशी दारू का बोतल मिला था नालंद पर यह आ रही है कि अगर को शराब पिएगा उसको पुलिस पकड़ लेती है तो वो मदिस्ट्रेट के साहब ने पेश किया जाएगा और तैय जुर्माना देकर उसको मदिस्ट्रेट साहब छोड़ देंगे वो जेल नहीं जाएगा अगर वो जुर्माना नहीं देता है निचला तबका का लोग इसको धन्धा बना लिया है वो परिशान हो रहा है तो अब अगर आप पिएगे तो आपको जेल नहीं जाना है जुर्माना देकर आप बच सकते हैं और भी इस कानून में क्या क्या है इस पर जैसे ही अपड़ने अपडेट आगा तो आपको हम बता जाएंगे जुर्माना देंगे और घर जाएंगे इस पर कोई भी अपडेट आगा तो आपको हम बताएंगे मिरे नाम प्रशांत राय है आप जंता निंग्शन देख रहे थे बहुत-बहुत धन्यवाद